नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, प्रस्तुत है chanakya neeti के मॉडर्न कन्वर्सन की एक और वीडियो। दोस्तों, chanakya neeti को अच्छी तरह से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। Friends, आचार्य चाणक्य को भारत का महान अर्थशास्त्री और राजनीतिक का दर्जा दिया गया है। उन्होंने अपने बल और ज्ञान से मौर्य वंश की स्थापना की है। उन्होंने अपनी नीति ग्रंथ के माध्यम से कई महत्वपूर्ण बातें बताई हैं। चाणक्य की इन नीतियों को महान शासकों ने भी अपनाया है। इन्हें अपनाकर व्यक्ति अपने जीवन में हर समस्या का समाधान करके सफल बन सकता है। आचार्य चाणक्य ने अपनी एक नीति में कहा है कि जो मनुष्य इन छह को अपना रिश्तेदार मानता है उसे मोक्ष मिलना तय है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं वीडियो में वो कौन से छह रिश्तेदार हैं। नंबर एक, हमेशा रहते हैं खुश। दोस्तों, आचार्य चाणक्य ने अपने श्लोक में कहा है कि सत्य बोलने वाला हमेशा विजयी होता है। जो व्यक्ति सत्य को माता बना लेता है उसके रास्ते खुद ब खुद बनते जाते हैं। सत्य बोलने वाला व्यक्ति सबका प्रिय होता है और सदा खुश रहता है। मनुष्य के अवगुणों को दूर करने का सबसे उपयुक्त साधन सत्य है। सत्य ऐसी दवा है जो व्यक्ति में कभी रोग नहीं लगने देती है। माता की तरह सत्य मनुष्य की हमेशा रक्षा करती है। नंबर दो, इससे बढ़कर कोई चीज नहीं। दोस्तों, चाणक्य ने कहा है कि ज्ञान को हमेशा पिता के समान मानना चाहिए। पैसा आता जाता रहता है, लेकिन ज्ञान हमेशा आपके पास रहता है। मनुष्य के जीवन में ज्ञान से बढ़कर कोई चीज नहीं है। ज्ञान प्राप्ति में कभी भी कंजूसी नहीं करनी चाहिए और ना ही किसी को ज्ञान देने में। मनुष्य तभी सफल बनेगा जिसके पास ज्ञान होगा। बिना ज्ञान के मनुष्य बिना आत्मा के शरीर जैसा है। नंबर तीन, इस तरह जीवन बनता है सकारात्मक। दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं कि जो व्यक्ति अच्छे काम करते धर्म का संचय करता है उसका जन्म सफल होता है। धर्म मनुष्य के जीवन को सकारात्मक बनाता है। धर्म को हमेशा भाई की तरह मानना चाहिए जिससे वह अपने हर कर्म को पूरा करता जाए। धर्म को मानने वाला व्यक्ति कभी भी बुरी संगत में नहीं पड़ता है और धन का उपयोग सही दिशा में करता है। मनुष्य का जन्म इसलिए होता है कि वह धर्म के मार्ग पर चले और धन प्राप्त करते हुए उसका उपभोग करे। नंबर चार, मनुष्य को सफल बनाती है दया। दोस्तों, चाणक्य जी ने मनुष्य के मन में दया के भाव को सभी धर्मों से ऊंचा स्थान दिया है। प्राणी मात्र पर दया करने वाला व्यक्ति कभी पाप कर्म की ओर प्रवृत्त नहीं होता है। इससे बड़ा ज्ञान और क्या हो सकता है। दया को मित्र के समान मानना चाहिए जिसका साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए।
जिस प्रकार मित्र की हर परिस्थिति में मदद की जाती है, उसी प्रकार दया ही मनुष्य को सफल बनाती है। नंबर पांच, सफलता के खुलते हैं मार्ग। दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं व्यक्ति को हमेशा शांत और संतोष स्वभाव का होना चाहिए। जो व्यक्ति शांत रहता है उसके जीवन में सफलता के कई मार्ग खुलते चले जाते हैं। शांत मन से लिया गया निर्णय हमेशा लाभदायक होता है। जो व्यक्ति शांति को पत्नी की तरह अच्छे से रखता है उसके जीवन में कोई समस्या नहीं होती है। नंबर छह, जीवन में नहीं होता है कष्ट। दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं कि किसी की गलती के लिए क्षमा करना बहुत बड़ा पुण्य माना जाता है। हमारी संस्कृति में हमें क्षमा करने की शिक्षा देती है। जो व्यक्ति क्षमा को संतान के समान मानता है उसे जीवन में कष्टों का सामना नहीं करना पड़ता। अगर कोई गलती हो जाए तो तुरंत क्षमा मांगने में देरी नहीं करनी चाहिए। नंबर सात, स्वस्थ के साथ कर सकते हैं धोखा। दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं धरती पर हर व्यक्ति पेट भरने के लिए मेहनत करता है। हमेशा पेट भरकर भोजन करना चाहिए, विशेषकर जब किसी के यहाँ अतिथि बनकर गए हो। अगर आप पेट भरकर भोजन नहीं करेंगे, भोजन मांगने में शर्म करेंगे तो आप अपने स्वास्थ्य के साथ धोखा करेंगे। नंबर आठ, भविष्य में नहीं मिल पाएगा लाभ। दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं जहां भी सभा हो वहां खुलकर बोलना चाहिए। अगर आप सभा में चुप रहेंगे तो आपके भविष्य के लिए बनने वाली योजनाओं का आप सही से पालन नहीं कर पाएंगे। सभा में चुप रहने से आपका महत्व और प्रभाव भी कम होता है, इसलिए जहां जरूरी हो जरूर बोलना चाहिए और बिल्कुल शर्म झिझक नहीं करनी चाहिए। हर आदमी के सामने अपनी बात बिल्कुल खुल के रखना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे आचार्य चाणक्य जी के कुछ बेहद अनमोल विचार। दोस्तों, आई होप कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो के नीचे लाल रंग के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे आप तक सबसे पहले। दोस्तों, मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए खुश और जीवन का भरपूर आनंद उठाते रहिए। जय हिंद, जय भारत।